तो राजस्थान के कोटा जिले में खाद सुरक्षा विभाग द्वारा मिलावट खोरों के खिलाब अभियान लगातार जारी है मई बुद्धवार को महावीर नगर इलाके में खाद सुरक्षा टीम ने कारवाही कर 14 लीटर ही सीज कर सेंपल लिये इसी दोरान स्वास्तादिकारी जगदीश सोनी ने बताया कि लगातार शिकायत मिले पर टीमों द्वारा कारवाही की जा रही है और इसके तहट ही महावीर नगर इलाके में वल्लब एसोसियेट पर टीम ने कारवाही कर 14 लीटर ही सीज किया स्वास्तादिकारी जगदीश सोनी ने आगे बताया कि राभपुरा बाजार आरे समाज रोड पर भी एकविया पारी के यहां कारवाही की गई है जहां पर टीम ने 3480 किलो घी सीज़ किया और इसे सेंपल को जाच के लिए प्रयोग शाला भेज दिया है शुद्ध आहार मिलावट पर वार के तहट राज्य सरकार के वारा चलाए जारे मिलावट के खिलाफ अभियान के तहट आज मावी नगर में बल लबम एसोसेट के यहां खाथ सुरक्षा के टीम ने कारवाई दी जिसमें वहाँ पर मिलावटी घी के आशंका के तहट जेमडी सरस के 500 ml के और 200 ml के नमूने जाच के एकूर दिये गए और वहाँ पर जो घी था उसको सीच किया गिया और जाच जो थी जाच के लिए उनको वहाँ बेजा गया लेब में और इस्टेशन पर भी डिलाइट लाउंज एड डेस्टरेंट में निरिक्षन करके वहाँ पर पनी और टोमेटो ग्रेवी के नमूने लिए लिए इसके अलावा इन सब को जाच के लिए लेबरेटरी में बेजा जाएगा और इसी के साथ साथ जो मॉबाइल लेव है फुट टेस्टिंग लेव उसके द्वारा भी बहुत सारे थड़ी पर खेलों पर बिगने वाले पंद्राखाद पडार्दों के नमूनों की जाच मोके पर ही गई